हे गाइस, हर बार की तरह एक बार फिर से मैं आपको दिखाने वाला हूं कि 5 EMA strategy ने आज की डेट में bank nifty के अंदर किस तरीके से परफॉर्म किया, और अगर 5 EMA strategy के बेस पे आपको ट्रेड नहीं मिल पाता तो ऐसे में क्या करना चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि मार्केट में एक अच्छा खासा मूव आता है, जैसे कि आज आया, आपने थंबनेल से ऑलरेडी देख लिया होगा, और वो मूव जो है 5 EMA strategy के ऊपर नहीं आ पाया। अब ऐसे सिचुएशन में क्या करना चाहिए, तमाम इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूं। साथ ही साथ जो लोग नए हैं उनके साथ बैक टेस्टिंग का डेटा भी मैं शेयर करूंगा। पुराने लोगों ने ऑलरेडी देखा हुआ है, लेकिन आज का डेटा अपडेट करने के बाद बैक टेस्टिंग का आउटकम क्या है वो आप देखेंगे। तो वीडियो में मेरे साथ बने रहिए, क्योंकि पूरे प्रोसेस को समझना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रादर देन फाइनल आउटकम के, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस जो है वो प्रोसेस का पार्ट है। प्रोसेस समझ में आ गया, स्ट्रैटेजी खुद बना पाओगे, स्ट्रैटेजी के अंदर कस्टमाइजेशन भी आप कर पाओगे, और अगर प्रोसेस समझ में नहीं आया तो आप कितना भी प्रॉफिट लॉस देखते रहिए, आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है और लॉन्गर रन में आप प्रॉफिटेबल नहीं रहेंगे। ठीक है, चलिए सीधा चार्ट पे चलते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो गैप अप ओपनिंग होती है मार्केट के अंदर, और उसके बाद ये 5 EMA वाली लाइन लगी हुई है। जिनको नहीं पता है कि 5 EMA किस तरीके से काम करता है, तो कोई भी कैंडल अगर 5 EMA से ऊपर क्लोजिंग दे दे और उसका लो अगर टच नहीं कर रहा है, तो ऐसे में लो अगर ब्रेक होता है उस कैंडल का, तो हम तुरंत से एंट्री लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए आपको यहाँ पे मैं दिखाऊं थर्ड कैंडल, ये वाली जो कैंडल है। अब आप बोलोगे कि सर थर्ड वाली कैंडल का जो लो है वो टच नहीं कर रहा 5 EMA को, और फिफ्थ वाली कैंडल ने, यानी कि ये थर्ड वाली कैंडल का फोर्थ वाली कैंडल ने लो ब्रेक किया है, तो ऐसे में सर यहाँ एंट्री बननी चाहिए। बिल्कुल बननी चाहिए। नॉर्मल जो रूल है आपका 5 EMA के अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे एंट्री बिल्कुल बनती है, और आपका स्टॉप लॉस जो है इसी कैंडल का हाई होना चाहिए जिसका लो ब्रेक हुआ है। लेकिन जो मैं स्टूडेंट्स को सिखाता हूं अपने लाइव सेशन के अंदर में, उसके अंदर ये जो एंट्री है ये नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि पिछले 7 महीने से इस स्ट्रेटजी को मैं बैक टेस्ट कर रहा हूं, तो मुझे एक एक एंट्री का पता चल गया है कि कौन सी एंट्री एक्चुअल में काम करती है और कौन सी एंट्रीज ऐसी हैं जो काम नहीं करेंगी। उन एंट्रीज को हमें हमेशा अवॉइड करना चाहिए। तो मैं जिन लोगों का भी अपना लाइव क्लास लेता हूं उनको मैं ये शेयर करता हूं कि इस तरह की जो एंट्री है उसको आपको हमेशा अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको भी जानना है क्या मल्टीपल कॉन्फर्मेशन के साथ हम ट्रेड्स लेते हैं तो आप लाइव क्लास का पार्ट बन सकते हैं। आपको मैं नंबर दे देता हूँ, ये नंबर ये रहा, ये नंबर है seven three zero double three four three six five two. फिर से रिपीट कर देता हूँ, seven three zero double three four three six five two. इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप जो संडे को लाइव क्लास होती है उसकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, और मैं आपको पूरा बताऊंगा कि 5 EMA strategy 7 मंथ्स में मुझे कहां पे लगता है कि प्रॉफिटेबल हो सकता है, आप उसके बेसिस पे अपनी trading को इंप्रूव कर सकते हैं। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एक एसएल तो आपका यहाँ पे हिट हो जाता है, और ये कितने पॉइंट का है, तो अगर हम देखें तो ये 34 पॉइंट्स का है स्पॉट के चार्ट पे। प्रीमियम के चार्ट पे according to strike price selection, जो भी स्ट्राइक प्राइस आप सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग जो है वहां पे आपका स्टॉप लॉस डिसाइड हो जाएगा। अब मान लेते हैं अगर आप एटीएम सेलेक्ट करते हो तो ऐसे में आपका क्या हो जाएगा, 0.5 यानी 34 का आधा 17 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस जो है bank nifty के अंदर प्रीमियम वाले चार्ट पे होगा। तो ये तो आपका एसएल हिट हो गया।
सेकेंड अगर मैं बात करूँ एंट्री कहाँ है, तो आप देखोगे तुरंत से एक और एंट्री मिलती है इस वाले कैंडल पे, जो कि है 9:35 वाली कैंडल। यहाँ पे अगर आप जो है लगाते हो तो ये जो स्टॉप लॉस है ये है 25 पॉइंट का। ये मार्केट नीचे तो गया, लेकिन वन इस टू थ्री जो मिनिमम टारगेट हम यहाँ पे एक्सपेक्ट करते हैं वो नहीं मिला और one is to two point seven five के पास से मार्केट रिवर्स हो गया। तो ऐसे में आप इसको भी एसएल कंसीडर करेंगे और ये आपका एसएल यहाँ पे चला जाता है, जो कि है 25 पॉइंट का स्पॉट के चार्ट पे। ठीक है, तो ये दो एसएल गया। उसके बाद अगर आप देखोगे मार्केट इतना ज्यादा नीचे की तरफ मूव आया, देख रहे हो ड्रास्टिक मूव है नीचे की तरफ, लेकिन ये मूव कहीं पे भी पकड़ में नहीं आया 5 EMA पे, देख रहे हैं। तो क्या करना चाहिए ऐसे केस में? तो ऐसे केस में बेसिकली आपको क्या करना है, आपको ट्रेंड trading भी सीखनी है। तो मैंने जो सिस्टम बनाया है उसके अंदर क्या है आपका 5 EMA, जो मैं पर्सनली यूज करता हूँ, 5 EMA and combined with trend trading, इन दोनों को कंबाइंड करके मैंने एक सिस्टम जनरेट किया है। अगर आप उस सिस्टम का पार्ट बनना चाहते हैं तो आप इस WhatsApp पे दिए गए नंबर पे, जो कि आपके स्क्रीन पे विजिबल है, seven three zero double three four three six five two पे कनेक्ट कर सकते हैं और मैं आपको बताऊंगा कि एक छोटी सी नॉमिनल फी पे करके आप जो है इन दोनों चीज़ों को सीख सकते हो। उसमें फ़ायदा क्या होगा कि आप 5 EMA में तो सीख ही रहे हो, जो कि आपका बेस फॉर्मूला है, ये तो आपको आएगा ही आएगा और आना भी चाहिए। उसके अलावा अगर 5 EMA पे कोई चीज़ आपको पकड़ में नहीं आती है तो पूरे दिन भर आप बैठे तो रहोगे नहीं, आपको एक ट्रेड तो चाहिए ना जिससे आप प्रॉफिट बना सके। तो ऐसे में आप ट्रेंड trading करके आप जो है वो प्रॉफिट बना सकते हैं। वो ट्रेंड trading इफेक्टिवली कैसे करना है 5 EMA setup को कंबाइंड करते हुए, यही चीज़ मैं लाइव सेशन के अंदर सिखाता हूँ। ठीक है, तो अब ये दोनों जो स्टॉप लॉसेस हिट हुए हैं इसको मैंने शीट के अंदर अपडेट कर दिया है यहाँ पे, और यहाँ देखोगे तो टोटल ट्रेड्स हो गए हैं 287, जिसमें से विनिंग परसेंटेज अभी भी 30% ही है, ज़्यादा कुछ चेंजेस आया नहीं है। प्रॉफिट जो है जो 413% का था वो 10% यहाँ पे रिड्यूस हो गया है, क्योंकि आज दोनों, अ, जो ट्रेड हमारे थे उसके अंदर स्टॉप लॉस हमारा हिट हुआ है। तो यहाँ पे हमारा ये 403% पे आ गया है। अब इसको देख के आप ब्लाइंडली ट्रेड मत करने लग जाना, फिर से मैं आपको बता रहा हूँ, आप इस चीज़ को पहले सीखो अच्छे से, हर जितने भी डाउट्स आपके हैं उन हर डाउट्स को आप क्लियर करो पहले, उसके बाद आप ट्रेड लो। जितना गेन यहाँ पे शीट में दिख रहा है उतना गेन आपको मिलने लग जाएगा, हो सकता है इससे ज़्यादा ही मिले, लेकिन सीखने के बाद, बिना सीखे आपने बस देख लिया कि 5 EMA पे इतना प्रॉफिट बन रहा है और आप जाके करने लग जाओगे, नहीं आएगा। इसके पीछे का कुछ माइंडसेट है, इसके पीछे की कुछ कंडीशंस हैं, जिन कंडीशंस के बेसिस पे ये बैक टेस्टिंग किया गया है। आप इसको सीखो और उसके बाद जाके आप ट्रेड लो। यहाँ पे देखोगे अप्रैल मंथ ऐसा था जहाँ पे 125% के आसपास का लॉस हुआ था, मैं हर बार आपको बताता आया हूँ। तो इस 125% वाले लॉस वाले मंथ को दोबारा रिपीट ये ना हो, कैसे बचाया जा सकता है, इस चीज़ पे मैं आपके साथ डिस्कशन करता हूँ लाइव सेशन के अंदर। ठीक है जी, चलिए, तो ये है हमारा अभी तक का सबसे ज़्यादा जो विनिंग डेट कौन सा है, वो है वेंसडे। वेंसडे को हमारा 36% विनिंग रेट रहा है। उसके बाद मंडे 35% और बाकी के जो दिन है सबसे ज़्यादा गंदा दिन जो है फ्राइडे वाला है। अब देखते हैं कल का जो दिन है, यानी कल भी हमारा क्या है फ्राइडे, और कल ये 20% इंक्रीज होता है या डिक्रीज होता है ये कल हमें पता चल जाएगा। तो एक छोटी सी कोशिश आप लोगों को बैक टू बैक ये दिखाने की कि किस तरीके से 5 ema setup काम करता है और अगर इस पे आपको एंट्री नहीं मिलती है तो आपको क्या करना चाहिए। आप ट्रेंड trading कीजिए, इफेक्टिवली कैसे करते हैं जानना है तो आप उस trading सेशन का पार्ट बन सकते हैं। ठीक है, आ, वीडियो ज़रा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक करना ना भूलें, चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब कर ले और मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care and keep learning new things as always, and learning ही आपको एक अच्छा जो है ट्रेडर बना सकती है। Thank you so much.